सो लेडीज़ एंड जेंटलमैन, आप सभी का स्वागत करता हूँ एक बार फिर minecraft की नई एपी वीडियो में। जी हाँ दोस्तों, आज मैं आपको minecraft का टॉप, टॉप हॉन्टेड सीड, जी हाँ, एक minecraft की एक ऐसी haunted and mysterious glitches seed बताने वाला हूँ जिसके अंदर जाने के बाद आप लोग कभी भी वापस नहीं आ सकते। जी हाँ दोस्तों, आज के वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा धमाकेदार है, तो वीडियो के साथ बने रहिएगा, वीडियो को स्किप बिल्कुल भी मत कीजिएगा। अगर आप लोग भी इस सीड को ज्वाइन करना चाहते हो तो हमारी ये video step by step follow कीजिए। मैं आपको बताऊंगा कि आपको ये सीड कहाँ से मिलेगी। तो दोस्तों, अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिएगा, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए। चलिए दोस्तों, आज की वीडियो हम शुरू करते हैं और चलते हैं हमारे minecraft के एक नए वर्ल्ड में। उससे पहले मैं आपको बता दूं कि ये जो सीड है ये Bedrock edition and Java edition दोनों पे ही काम करती है। तो आप इसे Bedrock में भी यूज़ कर सकते हो और जावा में भी आप इसे ट्राई कर सकते हो। ये दोनों पे ही काम करेगी और 1.19 में ये वर्क करती है या नहीं करेगी ये मुझे नहीं पता, लेकिन ये 1.14 में 100% वर्क करती है। तो दोस्तों चलिए आज के इस सीड को ज्वाइन करते हैं और चलते हैं इस मिस्टीरियस वर्ल्ड के अंदर। तो सबसे पहले आपको अपने वर्ल्ड का नाम दे देना है, उसके बाद आपको सीड के अंदर आना है। सीड आपको स्टेप बाय स्टेप फॉलो करनी है। आपको सीड डालनी है three six five nine eight four two six seven one three four five six double eight. आपको ये वाली सीड डाल देनी है। उसके बाद आप अपनी सेटिंग ऑन कर सकते हो और वर्ल्ड को आप जनरेट कर लीजिए। तो मैं यहाँ पे कुछ देर वेट कर लेता हूँ। तो आप जैसे ही स्पॉन हो जाएंगे आप आइस बायोम के अंदर स्पॉन होंगे। तो सबसे पहले आपको वुड कलेक्ट करना है और आपको अपने वुड के जो टूल है वो कंप्लीट कर लेने हैं। लेकिन यहाँ पे मैं बिल्कुल भी नहीं करने वाला हूँ क्योंकि मेरे पीछे पांडा पड़ चुका है, तो वुल पड़ चुका है, तो मैं उससे थोड़ा दूर ही रहूँगा क्योंकि मुझे बिल्कुल भी फाइट नहीं करनी है। तो मैं यहाँ से अपने लिए वुड कलेक्ट करता हूँ और उसके बाद अपनी ज-, टूल कंप्लीट कर लेता हूँ। तो दोस्तों मैंने अपने लिए वुड के जो टूल है वो बना लिए हैं और मैं अपनी जर्नी स्टार्ट करने वाला हूँ। मैं जाने वाला हूँ इस तरफ, जी हाँ, क्योंकि मैं प्लस की तरफ जाऊँगा। तो किस तरफ चले हम, तो मैं जाने वाला हूँ इस तरफ, प्लस की तरफ, और मैं ऑलमोस्ट 10,000 ब्लॉक चलने वाला हूँ। तो आज की जर्नी हम स्टार्ट करते हैं और जितना भी फूड और जितना भी हमें मीट मिलेगा वो सारा भी मैं कलेक्ट करता जाऊँगा। तो दोस्तों चलिए आज की जर्नी हम कंप्लीट करते आपसे मिलते हैं। ओके, तो मुझे यहाँ से बचना पड़ेगा वरना मैं मर भी सकता हूँ।
ओके, बच गया हूँ। तो यहाँ पे मुझे स्टोन भी मिल चुका है शायद, तो मैं स्टोन कलेक्ट करके आगे की जर्नी कंप्लीट करता हूँ। तो दोस्तों आखिरकार मैंने 3000 ब्लॉक आगे आ चुका हूँ, लेकिन अभी तक मुझे इस वर्ल्ड के अंदर कोई भी एंटिटी या फिर कोई भी विलेज नहीं मिला है। तो हो सकता है कि 1.19 में ये वर्क ना करे, लेकिन 1.14 में ये 100% काम करता है। और ढेर सारा साथ ही मैं अपने लिए जो है फूड भी कलेक्ट करता जा रहा हूँ ताकि मुझे फूड की कोई कमी ना हो। तो दोस्तों आगे की जर्नी हम कंप्लीट करते हैं और ऑलमोस्ट मैं 10,000 ब्लॉक चलने वाला हूँ। तो मैं आगे की जर्नी कंप्लीट करके 3000 आगे आपसे मिलता हूँ। अगर मुझे कोई विलेज या फिर किसी भी तरह का ग्लिचेस देखने को मिलेगा तो मैं आपको ज़रूर बताऊंगा। चलिए दोस्तों आज की जर्नी हम कंप्लीट करते हैं। तो दोस्तों आखिरकार मैंने 6000 ब्लॉक कंप्लीट कर लिए और यहाँ पे मेरे आइस बायोम दोबारा आ चुका है हमारे पास और मुझे ये पार करना है क्योंकि यहाँ पे रात को सोना बहुत ही ज़्यादा डेंजर होगा। तो सबसे पहले नाइट हो चुकी है, तो यहाँ पे मैं सो लेता हूँ क्योंकि मैं यहाँ के मॉन्स्टर इससे बिल्कुल भी फाइट करना नहीं चाहता। तो मैंने यहाँ पे अपने लिए सोने का इंतज़ाम कर लिया है। आगे की जर्नी हम कंप्लीट करते हैं 10,000 ब्लॉक तक। तो दोस्तों आगे मैं डायरेक्ट 10,000 ब्लॉक आपसे मिलने वाला हूँ, लेकिन अभी तक मुझे इस वर्ल्ड के अंदर कोई भी एंटिटी या फिर कोई भी मॉन्स्टर नहीं मिला है। तो आगे की जर्नी कंप्लीट करने के बाद आपसे मिलता हूँ। तो दोस्तों आखिरकार मैं 10,000 ब्लॉक कंप्लीट कर चुका हूँ और अभी तक मुझे इस वर्ल्ड के अंदर कोई भी मॉन्स्टर या फिर कोई भी विलेज भी नहीं मिला है और ना ही कोई मुझे डेंजरस ग्लिच मिला है। तो 1.19 में ये वर्क नहीं करता है, लेकिन ये 1.14 में काम करता है। आप इसे 1.14 में ट्राई कर सकते हो, 100% 1.14 में ये काम करता है। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं हमारी नेक्स्ट मिस्टीरियस सीड के अंदर। तब तक के लिए thank you. और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो में।